हम दो हजार इकिस में हैं और मैं एक सच्छा मुसलमान हो मेरा अपने मज़भ पे पूरा इमान है और मैं सैटिस्टी सभॉइ हूं अपने मजभ से और मैने आज तक कोई जंग नहीं लड़ी और मैं समझता हूं साहिल भाई नहीं कोई जंग लड़ी नहीं होगी अभी तक और न बुझा ऐसा लगता है कि हम अपनी जिंदेगी में कोई जंग लड़ने वाले हैं तो ये लॉंडिया वाला जो भी मामला था ना आज हमारे साम में कहीं प्रैक्टिकली अवेलेबल है ना दुनिया की किसी कोने में आज ये चीज अवेलेबल है मैं आपको रोकना चाहता हूं इदर अब देखिए मेरे पास से ना एक हिंदी अनुवात के साथ कुरान है ठीक है मौलाना मुहमद जुनागडी साहब का ठीक है अब इसमें सूरे मारिज है सूरे नमबर सत्तर है उसकी आयत नमबर तीस है ठीक है उसमें लिखा है उसका जो ट अब इसमें इसका माना ये है और जो लोग अपने शर्म गाहों की हिपाज़त करते हैं हराम से लेकिन उनकी पत्नियों और दासियों के बारे में जिनके वे मालिक है वे मलामत वाले नहीं है ठीक है यानि आयत में ये बता जा रहा है कि मुसल्मान जो है वो अपनी जो प्राइवेट पार्ट से उसकी हिफाज़त करते हैं लेकिन जो एक्सेप्शन बताया गया है कि उनकी पत्नियों के साथ वो यानि सेक्स कर सकते हैं और जो लॉंडिया है उसके साथ सेक्स कर सकते हैं अब आप बोल रहे हो कि ये तभी था अभी नहीं है ठीक है अब देखिए इसकी तफसीर में क्या लिखते हैं आप सुनिए अब जितने लोग कुरान पढ़ेंगे वो इस तफसीर को भी पढ़ेंगे साथ में इसमें ये लिखते हैं कि आज के दोर में दासी का मामला यानि लॉंडियों का मामला इसलाम की बतलाई नीती तद्बीर के मताबिक लगबग खतम हो गया है फिर भी कानूनी तोर से उसे इसलिए खतम नहीं किया गया है कि भविश्य में ठीक है मुस्तक्बिल में यदि ऐसे हालात पैदा हो जाए तो इससे फाइदा उठाया जा सकता है जो भी हो इमान वाला की एक फजीलत ये भी है कि खौईश की तकमिल को पुरा करने के लिए हराम रास्ता नहीं अपनाते अब दीके इसमें लिख रहे है कि अगर भविश्य में ऐसी कंडिशन आ जाए अगर समझो शरीयत आ जाए बात कर रहे हैं हाँ तो अगर शरीयत आ जाए तो ये कौन है इसमें फर्स परसन सेकंड परसन थर्ड परसन कोन है क्या फर्स परसन कौन किस से कह रहा है ये बात ये जो आपने भी जो पड़ा है पुरान से ये ये इस आयत की तफसीर में मौमद मौलाना मौमद जुनागरी आपने लिखी है जी ठीक है ना कि अगर अगर आज आए शरीयत फिर से भविष्टे में ये मुम्किन है कि अगर अगर शरीयत आ जाती है तो फिर से दासी वाला सिस्टम चलेगा आप इससे कैसे इंकार कर सकते हमीद भाई और मैं बूलता हूं कि आप एक मिन एक मिन आप सुन अगर शादी शुदा है तो आप उसके साथ सेक्स कर सकते हो आप इसको कैसे सही मानते हैं सही मानते हैं गलत मानते हैं क्या मानते आप कि किसी औरत के साथ उसको बेच कर या उसको बाट कर उसके साथ हम बिस्तरी की जाए फिर उसको बेचने का भी option है आप इसको क्या मानते ह बहुत ज्यादा टेक्निकल हो जाते हैं इस तुम मैं तो आज तक ये टेक्स नहीं पड़ा और। एक सच्छा मुसल्मान हूँ आपने नहीं पड़ा लेकिन मैंने आपके सामने अभी पड़ दिया। आप इस चीज चाहरा हूं कि आज कहां है आप सिर्फ पढ़ रहे हैं पास्ट में हो गए इसे ने गोलो इसमें कुछ ना कुछ गलत हुआ है हम भी यही कह रहें तो आप ऐसे को अपना नभी केसे मान सकते हैं एक जो नभी है उसके अंदर ये कॉलिटी कैसे आएगी कि वो दूसरी की ओरतों को बाट रहे हैं और उनके साथ सेक्स की पर्मिशन दे रहे हैं उनको बेच रहे हत्यार खरीदने के लिए आप खुद भी तो मान दें ना इस चीज गलत है गलत है न यह हिस्टोरिकल फैक्ट ह गलत है इसा गी हो सकता है नर्णAwis तक किसी ने इसके अलावा कोई इंटर प्रेटेशन नहीं किया अरे लेकिन बहुत बहुतfrage हैं कि इस चीज को इतना डिटेल में पढ़ने की ज़रौरत महसुस नहीं हुई मैं क्या बोल रहा हूं कि यह बाते पड़े बिना भी और जाने बिना भी मैं एक मुसल्मान हूँ ना आप रहो आपको उसे आपको कोई उसे रोप नहीं रहा मैं बोल रहा हूं जब मौहमत साहब के कैरेक्टर पे आपने इतनी सच्चाई से माना के चीज गलत थी पिर आपका इक्तियार है कि आप पिर भी उनको अभी भी नभी मानियाद के उपर है कम से कम आप माने कि यह चीज गलत थी वो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है मैं हिस्टोरिकली बता है ना अगर यह सारी चीज़े फैक्ट है तो यह सब गलत हुआ फिरी जो हुआ हाँ फैक्ट है ना क्योंकि यह ऐसा नहीं है कोई कोई रैंडमली कोई हिंदू आके या कोई यहूदी आके इस सब चीज लिखके गया है यह बड़े बड़े अल्लामा और खुद कुरान में मौजूद है क्योंकि यह सब चीज तो हमारी है ने एंडिया की बात करो ना बवाई हम इंडिया की बात करते हैं ना हम इंसानियत की बात करते है आप इसलाम को छोड़ दो तो इंसानियत की तो बात कर रहे हैं ना हम लोग अबी तो इसलाम को शूर लगा एक मिट एसाइल भे ना छोड़े कोई बात नहीं ये बोल रहे हैं कि आप सुधी की मात मत करो कर दें हरे हैं तो मुझे गहां दूरे हैंश व हम लोग तो मुझे ये बता दे कि हम लोग अब भाबने कापा जाएंगे या काव हें depending हैं मेरे आइसे थो अभी तक कुई नहीं गया एस अब और शायद आप जालेंगे तो कहां जाएंगे नहीं जाएंगे ना जड़ूरा जाएंगे नहीं नहीं जाएंगे तो सर यह तो माखरी हो जाती है किसी भी लिए मुझे आप से इतराज ही है जो बास फरी पार जो आप जाएंग जाग जो उड़ाते है मज़ब का वो डाड इस नॉट गुले हुँ ये तो मजार नहीं ये तो कुरान में लिखा है हमीत भाई मजार कहां उडा रहा हूँ मैं तो बहुत शीरी की पूछा कि आप कैसे इसको सही है आप मतुरा जाएंगे कि पूछा है ने अच्छा वो अलग चीज है वो उन्होंने इसके लिए पूछा क्योंकि आपने बोला कि स हमारे जगा जिस जगा पर हम रहते हैं वहां पर हम गुरदारा के लोगों के साथ लंगर में काम परते हैं कि यह आप शिर्क करंए ना भैई आप शिर्क कर रहे हैं। भाई अब अब ये आप इस्लाम से बाहर जाके फत्वे देने का भी काम करने लगे हो? ये फत्वा नहीं एसे मौलाणा का फत्वा है नहीं के उसरे को खाट से इसलाम करने लगे? पहले खुद तो मुसल्मानों वाली जिन्दगी जी लो उसके बाद आके डिफेंस करना नो भई मैं बूलत रहा हूँ आपको मैं जो हमीद भाई देखे मैं एक बात बोलता हूँ मुझे इस बात की बहुत खुशी भी कि मैंने जो चीज आपको बताई मैं यही कह रहा हूँ कि आप जब डोगलापन क्या हो जाता है मालूम है क्या आप एक तरह से जब काफिरों की बात आती है वहां पे आप को चीज बुरी नहीं लगती जैसा है कि हमारे मुबारक भाई ने बुला था पाकिस्तान में जो आहमेदिया भाईयों के साथ हो रहा है वो भी गलत हो रहा है उसकी भी मज़मत करता हूँ जी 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 मैं यहीं बाई आऊ गलत तो गलत ही कर रहा है हम इह किसी सब कर